हेलो गाइस तो कैसे हैं आप सब तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने कंप्यूटर और लैप्टॉप में किसी भी वैब साइट का फुल पेज का स्क्रिंशॉट कैसे ले सकते हैं यानि अगर आपने कोई वैब साइट या वैब पेज ओपन कर रखा है और आपको किसी नोट्स के लिए उस पूरे पेज का स्क्रिंशॉट लेना हो तो कैसे लेंगे तो गाइस वीडियो में तक बने रहें तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करता है तो गाइस अगर आपको कि इसी भी वैब साइट या वैब पेज का फुल साइज स्क्रिंशॉट लेना हो यानि उपर से नीचे तक का एंड तक का स्क्रिंशॉट लेना हो तो इसके लिए आपको क्या करना है सिंप्ली आप अपने कंप्यूटर लैप्टॉप में क्रोम ब्राउजर ओपन करेंगे उसक आपको नीचे आना यहाँ पर गूगल कोरम की एक एक एक्सेंशन है जिसका नाम है गो फुल पेज फुल पेज स्क्रिंशन कैप्चर तो घूगल प्रोम की एक्सेंशन में ठीक करना है इसके लिए आपसिंप्री रैड शैड में यहाँ आपको आपको अप्शन दिखाए द तो guys जो Google Chrome के extension हमने download की है उसको देखने के लिए आपको Google Chrome में उपर की तरफ जाना है यहाँ पर आपको Google Chrome extension का logo दिखाई देगा इस पर click करेंगे तो यहाँ पर जो भी extension हमने download की होगी उसके list आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी तो चलिए आप मैं आपको बताता हूँ कि आपको screenshot कैसे लेना है ठीक है तो guys Google Chrome के extension download करने के बाद और उसको Google Chrome में add करने के बाद आपको क्या करना है तो guys जिस भी page का आपको screenshot लेना है वो page आपको यहाँ पर open कर लेना है तो guys यहाँ पर तीन तरीके हैं screenshot लेने के पहला तरीका है keyboard से keyboard से screenshot लेने के लिए आपको keyboard में press करना है alt shift p तो guys आप देखेंगे कि हमने जो भी page open कर रखा है उस page का पूरे page का full size screenshot यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इसको आप दो तरीकी से save कर सकते हैं पर आपको option दिखाया देगा pdf और दूसरा है png ठीक है pdf में download करने के लिए आप यहाँ पर pdf पर click करेंगे ठीक है permission देंगे ठीक है आपकी जो screenshot हमने लिया है वो pdf में download हो चुका है अभी आपको इसको अगर png में download करना हो तो आप यहाँ पर इस वाले option पर click करेंगे download image तो guys जो भी हमने screenshot लिया है वो full page का screenshot आप यहाँ पर देख सकते है ठीक है और यह जो image है वो png में download हो चुकी है ठीक है guys यह था पहला तरीका screenshot लेने का जो की है keyboard से ठीक है तो दूसरे तरीके के लिए आपको क्या करना है कि आपको जिस भी पेज का screenshot लेना है वो page आपको open कर लेना है उसके बाद यहाँ पर गूगल chrome extension का जो लोगो है उस पर click करना है और यहाँ पर हमने extension download करी है उस पर आपको simply click करना है तो guys, यह जो extension जो हमने डाउनलोड करी है, वो extension इस पूरे page का screenshot ले लेगी, आप यहां से PDF में और JPG मतलब स्वारी PNG में डाउनलोड कर सकते हैं, यह है दूसरा तरीका, अब मैं आपको बता तो हम तीसरा तरीका screenshot लेने का, तीसरा तरीका भी simple है, आप simply यहां पर extension में जाएं या फिर आपने कोई भी page आपने open कर रखाओ, अब आपको इस पूरे page का screenshot लेना हो, ठीक है, ज्यादा बड़ा नहीं फिर भी, पूरे page का screenshot लेना हो, तो आप simply जब भी आपको screenshot लेना हो, आप यहां पर simply camera पर click करेंगे, तो guys, यह जो extension है, उस पूरे page का उपर से नीचे तक screenshot ले लेगी, आप simply यहाँ पर click करके PDF में download कर सकते हैं, और यहाँ पर click करके PNG file में download कर सकते हैं, तो guys, इस तरीके से आप अपने computer या laptop में असानी से पूरे page का website पर screenshot ले सकते हैं, guys, वीडियो पसंद आए, तो like, share, comment ज़रूर करें, चैनल पर पहली बार है, तो please guys, चैनल को subscribe करना ना भूले, मिलते एक लिए वीडियो में रेट आपके साथ, अब तक के लिए, नमस्कार